नमस्कार आप देख रहे हैं कि तांश टीवी प्रस्तुत हैं समाचा चेनई में काम करने के दौरान छट से गिरने से छोटू की हुई मौत रंका से प्रमोत कुमार याधव किल पोड रंका प्रखन के कंचनपूर पंचाद के रब्दा गाउं निवासी परमेश्वर भूया के तीस वर्षे नाती का चेनई में मौत हो गए शब घर पर आते ही रब्दा गाउं में शोका कुल सा महोन हो गया इस संबंद में कंजनपुर पंचात के रब्दा गाउं के वरिष्ट व्यक्ती साहसमाच सीवी देवेंदर अतिवारी ने बताया कि यह लड़का जिसका नाम छोटु भुया है इसका पिताजी का नाम बिगु भुया है यहां रहला उड़सुगी का रहने वाला है लेकिन अपनी नाना परमेश्वर भुया के यहां ही लोग रहते थे जो यहां से ही रोजी रोटी के तलाश में कान करने चेने गया हुआ था जहां चेने में बड़ी बिल्डिंग में काम हो रहा था वहां पर सीलिंग के काम करते को चोटू भुया चत से नीचे गिर गया और उसकी घटना इस्तल पर ही मौत हो गया जिसे कंपनी के द्वारा चोटू भुया को उसके ननिहाल कंचनपूर पंचाट के रब्दा गाउं लाया गया जो शब के आते ही रब्दा गाउं गमगीन हो गया इस मौके पर कंचनपूर पंचाट के मुख्या पती शेखर कुमारादी तहां भी संख्या में गाउं की ग्रामे लोग उपस्तित रहे बहर उसुगी बहुंता हैं मों भर्णा में पंचनपूर हो बहारी प्लान नी गटना हो गया कुछ आते हैं साका सर्वांग है कुछ आते भी है अपना मुवावद आप कंपनी तो थेजा है लाइलार का चे आपना पर्चे मेरा नाम देवनर नातिवारी फिला पर्शक पर्ची में थी नहीं कोई कमपनी मारविन करका है जिसमें काम करने गया हुआ था यहीं कोई ठीकेदार थे लगभर चार बजे आसपास सिकंड फ्लोर में काम करने को दौरान गिर जाने से उनकी निधन हो गई काब है शिन्नाई में शिन्नाई में इनका नाम होगा छोटू भुयां किता दीबु भुयां ग्राम उड़सुगी कंचनपुर में इन लोग रहते थे प्लांट गई हुए थे इसी दोराने साथ घटना हुआ जो बहुत दुखद है और कंपनी इसे वज में इनको दूल लाग पचास जार चार्सवाठार रुप्या कर चेक भी दी है और इनकी साथी हुई थी बाल बच्छा है इनकी नहीं है अपना परच्छा है चंदर सेखर कुमार मुख्या परती नहीं थी ग्राम पंचाइट कंचनपुर परमेश्वरी मेडिकल सेंटर चीनिया रोड नाहर चौग करवा यहां दूरबीन द्वारा पित की पत्री, अपैंडिक्स, हर्निया, बच्चे दानिकार, जांच, एंव ऑपरेशन, अंडशे में गांट, ट्यूब में बच्चे का होना, ट्यूब की जांच, वा बन ट्यू दूरबीन द्वारा ओपरेशन संभव, नो, दूरबीन द्वारा ओपरेशन की बाद कोई दर्द नहीं, कोई ब्लीडिंग नहीं, जल्द चुटी, विशेश चानकारी के लिए दिये गए नमबर पर संपर्क करें